नमस्कार दोस्तों, Pooja designs and stitching में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम Blouse की बैक नेक डिज़ाइन का वीडियो शेयर कर रहे हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को subscribe ज़रूर कर लें। तो ये देखिए, ये लाइनिंग और मेन फैब्रिक पर मैंने यहाँ पर कटिंग कर ली है। मैं आपको इसका मेजरमेंट बता देती हूँ। तो ये देखिए, पंद्रह इंच मैंने इसकी लंबाई रखी है और चौदह इंच तैयार रहेगी हमारी लंबाई। एक इंच बढ़ा कर लिए, साढ़े पाँच इंच शोल्डर है, छः इंच आर्मोल है और चेस्ट का चौथा भाग है यहाँ पर दस इंच और अड़तीस साइज़ का Blouse है, पर बॉडी से मेजरमेंट लिया हुआ है तो मैंने हाफ इंच यहाँ पर लूजिंग दी है। और अगर Blouse से मेजरमेंट लेते हैं तो हम लूजिंग यहाँ पर नहीं देते। तो ये देखिए, ग्यारह इंच पर नेक की लंबाई का निशान लगाया है, ढाई इंच पर चौड़ाई का, और साढ़े तीन इंच पर नीचे निशान लगाते हुए एक बॉक्स तैयार कर लेंगे इस तरीके से। और इस पर हमें गले की सेफ को ड्रॉ करना है। तो मैं इसमें राउंड और मटका सेफ के बीच किसी सेफ यहाँ पर ड्रॉ करूँगी, ना तो वो ज़्यादा राउंड ही रहेगा और ना ज़्यादा मटका सेफ। इस तरीके से ये देखिए, थोड़ा सा हल्का सा इसको नीचे इस तरीके से बनाएंगे तो ये थोड़ा सा और भी अच्छी इसकी सेफ आ जाएगी। इस तरीके का जो नेक होता है वो फिटिंग में बहुत अच्छा आता है। बैक साइड से अच्छी सी फिटिंग भर के पूरा अच्छे से बैठता है वो, उसकी फिटिंग अच्छे से निकलती है इस तरीके की जो नेक होते हैं। अब मैंने यहाँ पर पेपर पेस्टिंग ली है, डबल फोल्ड इसको किया हुआ है। लाइनिंग के किनारे से मिलाते हुए इस तरीके से इसको रख लें, पिन लगा लें और फिर उसके ऊपर इस तरीके से जो नीचे हमारा नेक है उसको ड्रॉ कर लें। और एक्स्ट्रा मार्जिन ये देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पर सवा इंच के समथिंग यहाँ पर ले लिया है। और अब इसी को हम इस पर कटिंग कर देंगे। इस तरीके से जो पतला फैब्रिक होता है उस पर पेस्टिंग पेपर का आप यूज करेंगे तो अच्छी सी फिनिशिंग आती है। और ये देखिए, ऊपर से मैं इसको इस तरीके से रख लूँगी ताकि ये नेक हम जब इसको कपड़े पर चिपकाएं तो ये फैले ना। और ये देखिए, इसकी चौड़ाई जितनी हमने रखी है उतनी रहेगी। और अब मैं इसको लाइनिंग का जो एक अलग से कपड़ा लूँगी मैं उस पर इसको पेस्ट करूँगी। इस पर ये देखिए, अगर हम इसको लाइनिंग पर Blouse के ऊपर लगाएंगे तो ये नीचे से दिखेगा, क्योंकि हमारा ये फैब्रिक है वो काफ़ी थिन है। और ये देखिए, मैंने एक्स्ट्रा फैब्रिक पर इसको पेस्ट कर लिया है। अब हम लाइनिंग और मेन फैब्रिक को इस तरीके से रखेंगे। उल्टा ही तो हमें मेन फैब्रिक रखना है और लाइनिंग उसके ऊपर रखते हुए चारों तरफ से इसको अटैच कर लेना है। फिर इस नेक को हम अटैच करेंगे। तो ये देखिए, यहाँ पर मैं कुछ पिन लगा लूँगी। पिन लगाने के बाद ये देखिए, मेन फैब्रिक और लाइनिंग को चारों तरफ से इस तरीके से अटैच कर लेंगे।
अटैच करने के बाद पिन हटा दी है और एक्स्ट्रा जो भी फैब्रिक है चारों तरफ से हमने उसको यहाँ पर कट कर लिया है और पूरा फिनिशिंग के साथ जो Blouse का पार्ट है उसको अच्छे से तैयार कर लिया। ये देखिए किधर से मेरा कोई फैब्रिक एक्स्ट्रा नहीं है, सब कट कर लिया है। अब हम इसको बीच में मैं एक यहाँ पर सिलाई लगा दूंगी, जो बड़े टाँके वाली है इसको बाद में हम निकाल लेंगे। इससे क्या है कि ये कपड़ा है अच्छे से लाइनिंग के चिपक नहीं रहा, कॉटन का फैब्रिक होता है वो तो अच्छे से चिपक जाता है, ये थोड़ा उठा उठा है, इससे अगर हम नेक अटैच करेंगे तो बिल्कुल अच्छे से अटैच होगा, कहीं कोई सल वगैरह नहीं पड़ेंगी। तो ये देखिए अब बिल्कुल सेंटर से लाइन एक बना लेंगे, इसमें अच्छे से नाखून से प्रेस इस तरीके से कर लें और खोलते हुए बिल्कुल सेंटर से एक लाइन बना लेंगे। और ये देखिए ये जो हमने नेक यहाँ पर पेस्ट किया था इसके चारों तरफ इस तरीके से कट लगाते हुए इसको चारों तरफ से इस तरीके से सिल लेंगे और ये नेक हमारा यहाँ पर पेस्टिंग पर तैयार हो जाएगा। और इसको इस तरीके से बीच में से बिल्कुल बराबर फोल्ड करके इसकी भी हमें सेंटर लाइन बनानी है। तो ये देखिए इस पर भी सेंटर इस तरीके से बना लें, तो क्योंकि Blouse की इसकी सेंटर हमें अच्छे से पता होगी तो ये बिल्कुल अच्छे से अटैच हो जाएंगे। और ये देखिए चारों तरफ पिन लगा लेंगे इसमें, आप चाहें तो बीच में सेंटर पे एक सिलाई लगा लें। और ये देखिए जहाँ से मैं पेंसिल से आपको दिखा रही हूँ बिल्कुल इसकी जड़ों में हमें सिलाई लगानी है, पेस्टिंग पेपर के ऊपर नहीं लगानी है। चारों तरफ हमने इस तरीके से सिलाई यहाँ पर लगा ली है। कभी भी आप पेस्टिंग पेपर का जो नेक अटैच करते हैं, चाहे कुर्ती में हो चाहे Blouse में, इसी तरीके से अटैच करें। और ये देखिए हल्का सा हम यहाँ पर मार्जिन छोड़ते हुए पूरी नेक पर यहाँ पर कट लग कट यहाँ पर कटिंग कर लेंगे। ये देखिए और अब चारों तरफ राउंड में छोटे छोटे से इस तरीके से कट लगा देंगे और कहीं पर हमारी सिलाई ना कटे इस बात का ध्यान रखें। आपको अगर प्रैक्टिस नहीं है तो आप आराम से धीरे धीरे काट सकते हैं। और इस तरीके से देखिए पूरे को प्रेस करते हुए पीछे की साइड हमें इसे इस तरीके से मोड़ देना है। और ये देखिए अगर आप किनारे पर लेस वगैरह लगाते हैं तो आप किनारे से सिलाई लगाएं। मैं यहाँ पर किनारे से थोड़ा सा हाफ इंच हटके सिलाई लगा रही हूँ क्योंकि मैं यहाँ पर पाइपिंग लगाऊंगी। तो अगर आप अब भी हम किनारे पर सिलाई लगा लेंगे तो पाइपिंग के टाइम पर भी डोरी वाली पाइपिंग मैं लगाऊंगी तो हमारी यहाँ पर सिलाई क्या डबल हो जाएगी, तो वो भद्दी लगती है दिखने में। तो जब पाइपिंग लगाएंगे तो सिर्फ एक सिलाई हमारी यहाँ पर दिखेगी और वो दिखने में भी सुंदर लगती है। इसलिए मैंने अभी इसको हटके और बड़े टाँके वाली सिलाई लगाई है, उसको बाद में तुरपाई करके हम निकाल देंगे। और ये देखिए इस तरीके से ये मैंने कुछ लीव्स स्टाइल की डिज़ाइन बनाई है। ये ट्रायंगल को इस तरीके से फोल्ड करते हुए ये आसानी से बन जाती हैं।
ये देखिए दो मैं आपको यहाँ पर बना के दिखा देती हूँ। ट्रायंगल को आप स्क्वायर में बराबर पीस लेके पहले उसका ट्रायंगल सिल लें और फिर उसको इस तरीके से बना लें। मैंने कई वीडियो में पूरा कंप्लीट बताया है इसको बनाना और कुछ फ्लावर्स भी इसकी अलग से मैंने बना के एक वीडियो सेपरेट डाला हुआ है, तो आप वहाँ जाकर भी देख सकते हैं किस तरीके से इसके फ्लावर भी बनाए जाते हैं। ये देखिए मैंने तैयार कर लिए हैं। अब हम इनको अटैच करेंगे। तो ये देखिए मैंने हाफ इंच किनारे से छोड़ते हुए इनको अटैच करना है। बिल्कुल बराबर से टच होके इनको हमें अटैच करना है। और जहाँ से सिलाई आ रही है वहाँ पर इनमें गैप रहेगा। और आगे की साइड से देखिए एक के ऊपर एक हमें नहीं चढ़ाना है, इस बात का ध्यान रखना है। और जैसे जैसे निशान हमने बनाया है पूरे राउंड में, उसी पर हमें इनको अटैच करते हुए जाना है पूरे राउंड में। आप चाहें तो यहाँ पर डायरेक्ट ट्रायंगल भी लगा सकते हैं अगर इस तरीके की लीफ नहीं लगाना चाहते। डिज़ाइन में हम अपने अकॉर्डिंग कैसी भी इस तरीके से लगा सकते हैं। डिज़ाइनर फैब्रिक है और इसमें ग्रीन कलर का थोड़ा सा ये कलर है इसमें, तो मैंने इसका इसी के लिए ये वाला जो कंट्रास्ट में यूज़ लेते हुए ग्रीन कलर का यहाँ पर यूज़ लिया है। तो ये देखिए लाइन पर मैं अच्छे से जैसे जैसे लाइन मैंने बनाई है उसी लाइन पर इन्हें अटैच करते हुए कंप्लीट कर लेंगे। और दूसरी साइड भी हमें इसी तरीके से लगा लेना है। और ये देखिए आगे जो एक्स्ट्रा है उसको हम इस तरीके से कट करके और दोनों साइड से बिल्कुल फिनिशिंग के साथ तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने इधर दोनों साइड लगा लिया है और दोनों साइड कट भी कर लिया है। अब मैं एक गोटा पत्ती वाली एक लेस ली है मैंने यहाँ पर, इसको मैं यहाँ पर अटैच करूँगी। तो ये जो हमारी सिलाई है, जो हमने ये लीव्स अटैच करी है, वो इस पट्टी के नीचे जो लेस के नीचे दब जानी चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। सिलाई हमारी कहीं भी ना दिखे। इस, इस तरीके से आप पूरी लेस को लगाएंगे। यहाँ पर लेस इस तरह की लें जो आप जैसे भी उसको घुमाना चाहें वो आसानी से घूम जाए। इस तरह की लेस आप यहाँ पर लें।
खूब सारी लेस इस तरह की होती है, उनमें अंदर से एक प्लास्टिक का धागा होता है, तो वो क्या है कि कई बार जिस तरीके से हम उसको घुमाना चाहते हैं या मोड़ना चाहते हैं तो वो अच्छे से घूमती नहीं है। इसलिए लेस जब भी आप ख़रीदें तो उस लेस को अच्छे से देख लें कि वो बिल्कुल आपके अकॉर्डिंग है कि नहीं। आप जैसे Blouse में बिल्कुल हमें ज़्यादा चौड़ी लेस का यूज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो अच्छे से जैसे घूमती नहीं है, उसमें कॉर्नर वगैरह बन जाते हैं। तो इसी तरह की लेस ख़रीदें आप जो अच्छे से मनचाही सेफ में वहाँ पर उसको हम बना सकें। तो ये देखिए लेस मैंने यहाँ पर लगा ली है और एक बीच में मैंने राउंड का इस तरीके से एक बो लगाई हुई है यहाँ पर। और अब मैं यहाँ पर चारों तरफ इस मोती यहाँ पर अटैच कर लूँगी। ये देखिए हाथ की सुई से तो चारों तरफ सभी लेस में मोती हम यहाँ पर अटैच कर लेंगे। तो मैंने अटैच कर लिए हैं मोती। डिज़ाइन हमारी यहाँ पर कंप्लीट होती है। अगर डिज़ाइन अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thank you for watching.